नमस्कार, मैं MONIKA_DWIVEDI आप सभी का स्वागत करती हूँ TARANG_NEWS पर। आपको बता दें, प्रशासन की लापरवाही सिर्फ सीधी जिले में ही नहीं, REWA और SATNA जिले में भी देखी गई है। दो दिन से बारिश कहर बरपा रही है, उससे जो धान की खरीदी हुई थी, जो समितियों के सामने रखी गई थी, वह भीगते हुए नजर आई है। पहले REWA की बात करें तो पिछले दो दिन से हो रही बारिश से केंद्रों में खुले में रखी हजारों क्विंटल धान भीग गई। अधिकारी अभी बारिश से भीगी धान की रिपोर्ट का इंतजार कर रहे हैं। उनका कहना है कि अभी किसी केंद्र से धान भीगने की सूचना नहीं मिली है, जबकि जिले के मऊगंज, पन्नी, अतरैला, जवा सहित अन्य खरीदी केंद्रों में धान भीग गई हैं। केंद्र प्रभारी कार्यवाही से बचने के लिए अधिकारियों को दिए बगैर भीग चुकी धान का भंडारण करा रहे हैं। बता दें कि जिले में 123 खरीदी केंद्रों में अब तक पैंतालीस हजार चार सौ पैंसठ किसानों से दो लाख पंचानवे हजार सतासी टन धान का उपार्जन किया गया है। खरीदी गई धान में से अब तक एक लाख तिरानवे हजार नौ सौ सत्रह टन का परिवहन कर सुरक्षित भंडारण कर दिया गया है, जबकि शेष एक लाख एक हजार एक सौ सत्तर टन धान केंद्रों के बाहर पड़ी हैं। दरअसल खरीदी केंद्र से मिलिंग के लिए मिलर्स को परिवहन के आदेश देर से जारी हुए हैं, जिसके चलते वेयर हाउस में जगह नहीं बची। वहीं किसानों की भीड़ को देखते हुए धान का उपार्जन कर बाहर ही भंडारित किया जा रहा है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण मौसम विभाग ने बारिश का पूर्वानुमान जारी किया था। इससे वाकिफ होने के बाद भी खुले में पड़ी धान को बचाने के लिए ठोस पहल नहीं की गई। कुछ केंद्रों में धान प्रभारियों ने तिरपाल व पॉलीथीन से ढकने का प्रयास किया, लेकिन हवाओं के कारण वह धान को गीली होने से नहीं बचा सके। केंद्रों में अव्यवस्था से शुक्रवार को बड़ी संख्या में किसानों की तौल नहीं हो पाई थी। ऐसे में इन किसानों की केंद्रों में रखी धान भीग गई हैं, जिससे समस्या बढ़ गई। किसान की धान गीली होने के बाद केंद्र के प्रभारी अब लेने से इनकार कर रहे हैं। आइए SATNA जिले की रिपोर्ट देखते हैं। सरकारी लापरवाही एक बार फिर उपार्जित उपज पर भारी पड़ी। शुक्रवार शनिवार रात में बेमौसम की जो बरसात हुई, उससे खुले में रखी करीब तीन लाख क्विंटल धान भीग गई। यह धान किसानों से समर्थन मूल्य पर हाल ही में खरीदी गई थी, लेकिन इसे ढकने के लिए कोई मूलक व्यवस्था नहीं थी। अधिकारियों ने सांप निकालने के बाद लाठी पीटने जैसा काम करते हुए अब इसके लिए पर्याप्त इंतजाम के निर्देश और कार्रवाई की चेतावनी जारी करवाए हैं। जिले के एक सौ उनतालीस उपार्जन केंद्रों में धान खरीदी अब तक चल रही है।
अब तक तैंतीस हजार सात सौ किसानों से तैंतीस लाख अड़तालीस हजार क्विंटल धान खरीदी जा चुकी है। इसमें 22 लाख क्विंटल धान का भंडारण हो चुका है, जबकि 8 लाख क्विंटल धान गोदामों में रखवाई जा चुकी हैं। शेष तीन लाख क्विंटल धान खुले आसमान के नीचे ही रखी हैं, जो बरसात में भीग गई हैं। धान भीगने की सूचना मिलने पर शनिवार को विभागीय अधिकारी केंद्रों में पहुँचे। नागरिक आपूर्ति निगम के जिला प्रबंधक अमित गौड़ कई केंद्रों में व्यवस्थाएँ देखी। जिला आपूर्ति अधिकारी नागेंद्र सिंह वशिष्ठ सहकारी निरीक्षक प्रभाकरण प्रकाश ने मझगवां, पिंडरा, हरिहरपुर, प्रतापपुर, कोटार, अबेर में निरीक्षण किया। सहकारी निरीक्षक कनिष्ठ आपूर्ति अधिकारियों ने भी अपने अपने विकास खंड में केंद्रों की व्यवस्थाएँ देखी। उन्हें बारिश में भीगी बोरियों को बदलने व किसानों के अनाज की तौल वेयर हाउस गोदामों में ही कराने के निर्देश दिए।
बारिश के बाद सीधी जिले का क्या हाल है, आइए देखते हैं।
सीधी जिले में कलेक्टर द्वारा निरीक्षण किया गया, जिसमें निर्देशित किया गया कि जिन किसानों को स्लॉट बुक कर दिया गया है, उन्हें खाद्यान्न की तौल एवं परिवहन निर्धारित दिवस में ही सुनिश्चित करेंगे। उपार्जन केंद्रों पर खाद्यान्न की तौल के उपरांत वरदानों की सप्लाई करके ऊँचे एवं पक्के स्थान पर स्टेकिंग लगाकर रखी जाए और वर्षा से बचाव हेतु खाद्यान्न को तिरपाल से कवर करें। उपार्जन केंद्र परिसर में पानी का भराव न हो, यह सुनिश्चित करें। किसी भी केंद्र में धान मोटा अनाज भींगकर खराब होने की स्थिति में संबंधित उपार्जन केंद्र से भरपाई की जाएगी। कलेक्टर ने धान उपार्जन के संबंध में समस्त जानकारी प्रत्येक उपार्जन केंद्र में ऑफलाइन संधारित करने के निर्देश भी दिए। उन्होंने खरीदी उपरांत किसानों को तत्काल पावती उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। कहा, तकनीकी समस्या के कारण ऑनलाइन पावती नहीं मिलने पर ऑफलाइन पावती अनिवार्य रूप से उपलब्ध कराई जाए, जिसमें उपार्जित धान की मात्रा तथा राशि का स्पष्ट उल्लेख किया जाए। निरीक्षण के दौरान मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला पंचायत राहुल धोटे, अपर कलेक्टर राजेश शाही सहित संबंधित विभागीय अधिकारी उपस्थित रहे।
बहुत बहुत धन्यवाद, फिर मिलेंगे बड़ी खबर के साथ।